Om Sai Ram, हर हर महादेव। आज का साईं संदेश। ज़िंदगी की छोटी छोटी खुशियाँ ही हमें जीवन जीना सिखाती हैं, वरना इंसान की ख्वाहिशों का तो कोई अंत ही नहीं है। पल पल में बदलती हैं, एक ख़त्म होती है तो दूसरी जन्म ले लेती है। जब तक इंसान अपनी ख्वाहिशों के पीछे भागता रहेगा तब जीवन में कभी भी सुखी नहीं हो सकता। लेकिन अगर आप अपनी ख्वाहिशों को छोड़कर देखें तो चारों तरफ खुशियाँ ही खुशियाँ हैं। हर तरफ आपको खुशियाँ नज़र आएंगी, हर तरफ आपको सुख नज़र आएगा, क्योंकि उस ईश्वर ने इस प्रकृति को बनाया है। लेकिन आप तो अपनी ख्वाहिशों में ही इतने उलझे रहते हैं कि इन सब के लिए तो आपके पास समय ही नहीं है। और जब तक इंसान ख्वाहिशों का पीछा करना नहीं छोड़ देता तब तक उसके जीवन में दुखों का अंत कभी नहीं होगा। अपनी ख्वाहिशों से ऊपर उठकर देखें, जो भगवान ने आपको दिया है उसमें सब्र करना सीखें, संतोष करना सीखें, तो जीवन बेहद खूबसूरत हो जाएगा। उस ईश्वर ने कितनी सुंदर सृष्टि की रचना की है, कितने पेड़ पौधे, जीव जंतु हैं, प्रकृति है, जो इतने मनमोहक दृश्य होते हैं कि इंसान की आत्मा तक को तृप्त कर देते हैं। लेकिन हम तो अपनी ख्वाहिशों के पीछे ही दिन रात भागते रहते हैं और जीवन में कभी सुकून मिलता ही नहीं है। जिस खुशी की तलाश में हम भटकते हैं वो खुशी हमें कहीं बाहर नहीं मिलेगी, वो हमारे मन के भीतर है। खुशी को दिखाया नहीं जाता, उसे सिर्फ महसूस किया जा सकता है। जो इंसान ईश्वर के फैसलों में रहना सीख जाता है, उसकी रज़ा में रहना सीख जाता है, तो उसके ईश्वर के हर फैसले में खुशी मिलने लगती है, क्योंकि वो इस बात को समझ जाता है कि भगवान जो भी करते हैं हमारी भलाई के लिए करते हैं। लेकिन जब तक इंसान उसे स्वीकारना नहीं सीखता कि जो भगवान कर रहे हैं हमारे अच्छे के लिए कर रहे हैं, तब तक उसके जीवन में दुखों का अंत कभी नहीं हो सकता। और इंसान का वक्त बदलने में वक्त लगता है, लेकिन एक दिन सबका वक्त ज़रूर बदलता है। भगवान सबको मौका देते हैं अपना भाग्य बदलने के लिए। लेकिन जो इंसान हर मौके का फ़ायदा उठाता है और मेहनत और प्रयास करने से कभी पीछे नहीं हटता, तो वो एक दिन अपने भाग्य की लकीरों को बदल ही लेता है। तो आपके जीवन में भी ऐसा समय ज़रूर आएगा। लेकिन जो इंसान हमेशा दूसरों की खुशियों की परवाह करता है, उस इंसान के जीवन में हमेशा खुशी बनी रहती है। अगर कोई आपका अपमान भी करे, आपका तिरस्कार भी करे, तब भी आप उसे इतना प्रेम दीजिए कि सामने वाला शर्मिंदा हो जाए। लेकिन कभी किसी से अपशब्द ना कहें। प्रेम में इतनी ताकत होती है कि वो पूरी दुनिया को अपना बना सकती है।
ताकत की ज़रूरत और किसी भी इंसान को तब पड़ती है जब उसे कुछ गलत कार्य करना होता है, क्योंकि बाकी सब तो भगवान ने प्रेम द्वारा ही संभव बनाया है। प्रेम से ही हम सब कुछ पा सकते हैं। इसलिए आपके जीवन में आपको सब कुछ मिलेगा। जो आप चाहते हो वो सब आपका हर सपना ज़रूर पूरा होगा, लेकिन सही वक्त आने पर। जब भगवान हमारी परीक्षा लेते हैं तो वो हमारे धैर्य की परीक्षा लेते हैं। जब हमारे जीवन में सबसे अच्छा समय आने वाला होता है तो उससे पहले किसी न किसी संकट का आगमन ज़रूर होता है। और जो इंसान इस परीक्षा में उत्तीर्ण हो जाता है तो वो अपने जीवन में सब कुछ पा लेता है। जब आप भगवान पर विश्वास करते हो, उनकी भक्ति करते हो, पूजा आराधना करते हो, तो फिर उन पर विश्वास भी होना चाहिए। हम उनके बच्चे हैं और वो हमारे सर्वस्व हैं, माता हैं, पिता हैं, सब कुछ हैं। तन मन धन से उनको समर्पित कर दो अपने आप को। अपना हर कर्म करते रहो और ईश्वर के चरणों में समर्पित करते जाओ, तो आप देखोगे आपका जीवन कैसे बदलने लगेगा। जब एक छोटे बच्चे को गोद में उठाया जाता है तो उसे उछाला जाता है, तो वो उछलता है, कूदता है और कितना प्रसन्न होता है, क्योंकि उसे पता है कि जिन हाथों ने उसे संभाला है वो उसे गिरने नहीं देंगे। तो इसी तरह भगवान भी हमारे सब कुछ हैं, सर्वस्व हैं। जब आप तन मन धन से उनको समर्पण कर चुके हो तो उन पर इतना विश्वास होना चाहिए कि वो आपको गिरने नहीं देंगे। जितने आज तक संभाला है आगे भी वो हमें ज़रूर संभालेगा और जो भी होगा हमारी बेहतरी के लिए होगा। धोखे और बेईमानी के रास्ते पर चलकर हासिल की गई कामयाबी आपको कुछ समय की खुशी दे सकती है, लेकिन उसके बाद जीवन भर का दुख उठाना होगा। वहीं मेहनत और ईमानदारी का रास्ता आपको कुछ समय दर्द देगा, पीड़ा देगा, लेकिन फिर जीवन भर आपको सुख की ठंडी छाया देगा। क्योंकि ये रास्ता कठिन ज़रूर है लेकिन नामुमकिन नहीं है। जब आप अपनी मंजिल तक पहुंच जाओगे तो आपका जीवन खुशियों से महक उठेगा और ये दर्द आपकी ताकत बनकर हमेशा आपके साथ रहेगा। इसलिए अपने बाबा पर विश्वास रखो, बहुत जल्द सब कुछ बदलने वाला है। सदा खुश रहो, सदा जपते रहो। ओम साई राम, हर हर महादेव।